हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक सीधी सी और बेस्ट स्ट्रेटजी दूंगा कि जिससे आप Computer Science के अंदर 95% नंबर अभी भी कैसे पा सकते हो अगर आप आज से भी पढ़ना स्टार्ट करोगे तो। ठीक है, मैं ये एज्यूम करके चलूँ कि आपने इलेवेंथ में थोड़ा बहुत तो पढ़ा ही होगा। अगर आप बिल्कुल भी नहीं पढ़ा कोई बात नहीं। सबसे पहली चीज़ रिसोर्सेज, अगर आपने बिल्कुल नहीं पढ़ा है तो आप मेरे इस चैनल को प्रेफर करना, जो रिवीजन टूर वन है और रिवीजन टूर टू है, वहाँ बेसिक्स इतने अच्छे से पढ़ाए हैं मैंने आपको, ताकि आपको बिल्कुल, अगर आपके बेसिक्स अच्छे नहीं होंगे तो आप ये 95 का स्कोर को मत सोचो। ठीक है, आपको सबसे पहले बेसिक्स अच्छे करने पड़ेंगे। और मेरी इस पूरी स्ट्रेटजी में दो रूल ध्यान रख लेना। रूल नंबर वन है कि आपको पढ़ना ही पड़ेगा। ठीक है, ये मत सोचो कि यार मैं आपकी जगह आ जाऊंगा आपकी जगह पर लिख दूंगा, नहीं, पेपर आपको लिखना है, आपको पढ़ना ही पड़ेगा। ठीक है, दूसरी चीज, इस टाइम पर अपने डिस्ट्रैक्शंस को कम से कम कर लो ताकि आप कम से कम दो महीने पढ़ लो यार। और एक बात समझ जाओ कि जो class 12 का रिजल्ट है वो लाइफ में मैटर करता है। ठीक है, चलो अब शुरुआत करते हैं। देखो, सबसे पहले अब मैं स्ट्रेटजी देने से पहले आपको कुछ, आपको एक बार एक बात कही जाती है कि एग्जाम को देने से पहले एग्जाम को पढ़ो। ठीक है, सो हम क्या करेंगे, सबसे पहले आप ये देखो कि आपका सिलेबस क्या है और किस किस टॉपिक से कितने नंबर का आ रहा है। ठीक है, अब आपका जो सिलेबस अगर तीन पार्ट में डिवाइड करूं मैं, तो एक तरफ आपका आता है चैप्टर वन से लेकर चैप्टर नाइन तक। ठीक है, चैप्टर वन से चैप्टर नाइन, और फिर आपका है चैप्टर टेन। ठीक है, because chapter ten individually तीन पार्ट में डिवाइड कर रहा हूं, इसीलिए इसकी इसको बोलूंगा पार्ट वन, इसको बोलूंगा पार्ट टू। अभी सबके लिए बताऊंगा कि जिन्होंने कुछ पढ़ रखा है, जिन्होंने जिन्होंने मैं देखो तीन कैटेगरी में बाद में बच्चों को डिवाइड करूंगा, आगे लास्ट तक वीडियो देखना, उसमें आपको बताऊंगा। ठीक है, कि जो जीरो से स्टार्ट करना चाहते हैं वो क्या करें और जो थोड़ा बहुत पढ़ चुके हैं वो क्या करें। अब कैटेगरी थ्री, कैटेगरी थ्री में क्या है, चैप्टर इलेवन से आपकी कहानी है। और ठीक है, यहाँ से चैप्टर थ्री में बेसिकली हम कर, कर रहे हैं, यहाँ पे डीबीएमएस को कवर कर रहा हूँ मैं। ठीक है, अब देखो इस चैप्टर वन से चैप्टर नाइन में, ठीक है, चैप्टर वन से चैप्टर नाइन में हमारा क्या है, पूरा पूरा जो काम है वो हमारा पाइथन प्रोग्रामिंग के बारे में बात करी गई है। ठीक है, चैप्टर वन जो हमारे पास शुरू होता है रिवीजन टूर वन। अब वो बच्चे वो बच्चे जिनका बिल्कुल नहीं पढ़ा है, ठीक है, यहाँ पे मैं लिख देता हूं, इनकी कैटेगरी बना देता हूं मैं ए, ठीक है, और B category and C category. ठीक है, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, सबसे पहले हम बात करते हैं कैटेगरी ए की, पहले बात करते हैं। ठीक है, एक मिनट के लिए रुक जाओ, एक सेकेंड। चलो अब देखो, पहले हम एक काम करते हैं, पहले मैं इसको पूरा सिलेबस देख लेता हूं। ठीक है, इसके बाद हम इसके ऊपर भी, भी आ जाएंगे, है ना।
अब इसमें चैप्टर वन है हमारा रिवीजन टूर वन, ठीक है, आर टी वन लिख देता हूँ। चैप्टर टू है हमारा रिवीजन टूर टू, ओके। फिर चैप्टर थ्री से देखो, चैप्टर थ्री से आपका मेन class 12 की कोडिंग शुरू होती है, ठीक है, और वो भी चैप्टर नाइन तक। Chapter three chapter nine, because chapter one और टू तो रिवीजन ही है, ठीक है। वन और टू क्या है हमारा रिवीजन, जो आपने क्लास इलेवन में पढ़ रखा है वही रिवाइज कराया गया है यहाँ पे। अब चैप्टर टेन की बात करो, देखो चैप्टर टेन जो है ये आपकी किताब में लगभग लगभग 150 पेजेस के अराउंड है, ठीक है। एग्जैक्ट मुझे नहीं पता है, अभी नहीं याद है, बट 150 पेजेस के अराउंड दिया गया है, ठीक है। अब इसको अगर आप थ्योरेटिकली पढ़ने बैठोगे तो ये आपको बड़ी दिक्कत दे देगा। तो मैंने इसमें क्या कर रखा है, इस चैनल पे मैंने आप लोगों को, देखो मैं स्टडी देने आया हूँ, मतलब ऐसा नहीं है, मैं पढ़ाता भी हूँ और खुद मैंने खुद 96% नंबर स्कोर करे थे, ऑल्दो वो 98% थे, वो मैंने बताया था एक वीडियो में क्यों 96 है, ठीक है। अब इसके लिए आपको क्या करना है, आप मेरे लेक्चर्स को रेफर कर सकते हो, साथ में इसके लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को भी प्रेफर कर सकते हो आपको, जिससे कि चैप्टर टेन के चैप्टर, देखो अब एक और चीज़ बता दे रहा हूं मैं यहीं पे, चैप्टर टेन से दो चीज़ें आती हैं। चैप्टर टेन से क्या होगा, दो टाइप के सवाल आएंगे। एक सवाल जो है वो आपका सर्वर वाला आएगा, ठीक है, और वो आना ही आना है, और वो पांच नंबर का होगा। कितने नंबर का होगा? पांच नंबर का, ठीक है। अगर आप बस सिर्फ इतना सा इस सर्वर वाले सवाल का कंसेप्ट समझ ले गए तो पांच नंबर तो यहीं से पा जाओगे। क्या बात समझ में आई? हाँ भैया बात समझ में आ गई। और, और आपको जो क्वेश्चंस आएंगे वो इसके थ्योरी बेस्ड आएंगे, ठीक है। तो थ्योरी के लिए आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर लेना, आपका ही चैप्टर टेन जो है वो तैयार हो जाएगा, ठीक है। और अगर अभी तो आपके पास दो महीने का टाइम है, ये तो बात है कि प्रीवियस है बिल्कुल लास्ट में। अभी आप क्या कर सकते हो, अभी आप थ्योरी कवर कर सकते हो। थ्योरी कवर करने के लिए दो ऑप्शन है, या तो किताब से पढ़ लो, दूसरा किताब से नहीं पढ़ना मेरी वीडियो से पढ़ लो। मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करा हुआ है, आपको इन डेप्थ लेक्चर्स मिलेंगे इस चैप्टर के ऊपर। चैप्टर टेन कवर हो रहा है, ठीक है। और अगला जो वीडियो आएगा चैप्टर चैप्टर टेन में वो ये सर्वर वाले टॉपिक पे ही है, तो वो आपके पास पहुंचे इसलिए चैनल सब्सक्राइब जरूर कर देना, ठीक है। आप इस चैनल पे आप देख लो क्लास इलेवंथ के ट्वेल्थ के Computer Science बहुत इन डेप्थ मैंने पढ़ा रखी है, ठीक है। अभी और भी चैप्टर्स आ रहे हैं, बस आपके ये चैप्टर रह गए हैं अभी। चैप्टर थ्री भी कुछ दिनों में शुरू करूंगा मैं। अब आते हैं हम चैप्टर इलेवन पे। ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है इस स्ट्रेटजी का, वो ये है कि अगर आपने इलेवेंथ में नहीं पढ़ी कोई बात नहीं, ट्वेल्थ में भी कुछ नहीं पढ़ा, आपको पाइथन का कुछ नहीं आता कोई बात नहीं, because यहां से बिल्कुल ही बिल्कुल ही एक नए सिरे से चीजें स्टार्ट की है। Because ये क्या है, यहाँ पे हम एसक्यूएल की बात करने वाले हैं, और मैं आपको गारंटी देता हूँ यार एसक्यूएल इतनी आसान लैंग्वेज है, इतनी आसान लैंग्वेज है, आप अगर सही से पढ़ोगे तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगी। और एसक्यूएल का जो वेटेज है वो पेपर में लगभग लगभग जाता है कुछ 24 मार्क्स के अराउंड, जैसा मैंने सैंपल पेपर में काउंट किया था कुछ कुछ 24 नंबर के आसपास की आपकी एसक्यूएल थी इस पेपर के अंदर। अब सोचो अगर आपने एसक्यूएल ही कर ली, ठीक है, 24 नंबर तो आपके यहां से हो गए, फिर और ये पांच नंबर और पांच नंबर यहां से, दस नंबर आपके थ्योरी, ठीक है, 34 नंबर तो आपके यहीं से आ गए भाई, अब आपको अब देखो पेपर होता है आपका थ्योरेटिकल बेस सत्तर नंबर का होता है, थर्टी आपके प्रैक्टिकल में, वो आपके स्कूल से मैटर करेगा। थर्टी अगर आपके यहाँ से आ गए और थर्टी फोर तो आपके यहीं से आ जा रहे हैं, अभी प्रोग्रामिंग आपने कुछ करी नहीं है, ठीक है, तो ये कितने होगा सिक्सटी फोर और सिक्सटी फोर। अब आपके दो सवाल जो है वो आते हैं किस चीज़ के, दो आपके क्वेश्चन आएंगे, दो क्वेश्चन आपके आने वाले हैं आउटपुट बेस्ड, मैंने पिछली वीडियो में बताया था, पेपर पैटर्न में जब मैंने बताया था, और एक आपका आता है रीराइट वाला, तो दो और तीन और दोनों छः, तो छः नंबर और हो गए, तो ये कितना हो गया चालीस, चालीस और तीस, सेवेंटी नंबर तो आपके ऐसे ही हो गए आउट ऑफ हंड्रेड, तो सत्तर परसेंट तो आप ऐसे ही ले आए, सत्तर परसेंट नंबर तो आपने ऐसे ही स्कोर कर लिए बिना इनको कवर किए हुए, अभी समझ रहे हो, बिना इनको कवर किए हुए आपने सिर्फ इसको कवर किया, एसक्यूएल कवर कर लिया, ठीक है। चलो अब हम आते हैं अपनी कैटेगरी के ऊपर। अब मैंने कुछ तीन कैटेगरी में डिवाइड कर रखा है। ये जो ए कैटेगरी वो है जो लगभग लगभग सत्तर परसेंट सिलेबस कवर कर चुकी है। बी कैटेगरी हमारे पास ऐसी है जो लगभग लगभग चालीस परसेंट सिलेबस कंप्लीट है, और सी में उनको रखूंगा जिनका दस परसेंट कंप्लीट है या फिर या वो स्टार्ट करने वाले हैं। अब देखो सबसे पहले सत्तर परसेंट वाले, अगर तुम सत्तर परसेंट में हो तो इस बात की गारंटी है कि तुमने इनमें से तुम्हारा आर टी वन अच्छे से होगा, आर टी टू तो होगा ही होगा, ठीक है, और इन चैप्टर में भी तुम कर रहे हो। अब तुम जो कर रहे हो, एक और चीज़ ध्यान से समझ लेना कि जब आप पढ़ो तो सीरीज के साथ पढ़ना। मैंने इनको इसीलिए तीन पार्ट्स में डिवाइड करा है, इसलिए चैप्टर टेन आप अकेला एक बार पढ़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। आप चैप आपको चैप्टर इलेवन से जो चैप्टर है ना डीबीएमएस, वो पूरी सीरीज से पढ़नी पड़ेगी, तभी आपको समझ में आएगी, वो लिंक होती है पूरी, ठीक है। और मैं यहाँ पे भी बोलूँगा रिवीजन टूर वन टूर टू की तो मैं बात नहीं करूँगा, हो सकता है आपके बेसिक बहुत अच्छे हो, तो आप क्या करो चैप्टर थ्री से चैप्टर नाइन पूरा एक साथ पढ़ना, मतलब कि एक सीरीज से पढ़ना, जिससे कि आपको प्रॉपर चीज़ें समझ में आए। और सीरीज से पढ़ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये बात ध्यान से समझ लो, ठीक है। अब सेवेंटी परसेंट वालों आपको क्या करना है, आप पहले इसको कवर करो। देखो सेवेंटी परसेंट कवर कर ही चुके हो, ठीक है, हो सकता हो मोस्ट प्रोबेबली तुम्हारा ये वाला पार्ट रह गया होगा, ठीक है, आप यहीं एसक्यूएल में चल रहे होगे अभी। आपको सिंपली क्या करना है, जो बचा थर्टी परसेंट है, आपका भी कितना पार्ट बच रहा है थर्टी परसेंट, इसको पहले कंप्लीट करो जल्दी जल्दी, फिर उसके बाद आप क्या करो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को लगाना शुरू करो, ठीक है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जितना ज़्यादा लगाओगे उतना ज़्यादा आपकी हेल्प होगी, उससे क्या होगा, आपको आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट होगा, ठीक है। और प्रीवियस ईयर लगाओ प्लस जो इस साल का सैम्पल पेपर है cbse ने दिया है उसको लगाओ, ठीक है, वो आपको हेल्प ज़रूर करेगा। सेवेंटी परसेंट तो हो गया, बाकी आप कर ही लोगे, अभी टाइम है आपके पास। अब सॉरी मेन जो बात आती है वो हमारी आती है फोर्टी परसेंट वालों के साथ। अब भैया हमारा फोर्टी परसेंट है, हम क्या करें, देखो अब आपका 40 परसेंट मैं मानता हूँ 40 परसेंट में आपने लगभग आर टी वन आपने अच्छे से करा होगा और रिवीजन टू टू अच्छे से करा होगा। अगर आपके बेसिक्स अच्छे हैं, आप चैप्टर थ्री चैप्टर नाइन कवर करो, ठीक है, हाँ भैया हम कवर कर लेंगे। और साथ में ना एक तरफ से देखो, क्योंकि क्योंकि अभी आपके पास टाइम आप देखो दो महीने का बचा है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप चैप्टर टेन, जो चैप्टर टेन है थ्योरेटिकल आप डेली डेली कुछ कुछ मिनट इसको पढ़ो। और ये वाला सवाल तो मैं उसके लिए प्रॉपर डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा, चैनल सब्सक्राइब कर लेना, आपको मिल जाएगी कि ये पांच नंबर का सवाल कैसे सॉल्व करना है। तो सवाल मैं बता दूंगा, थ्योरी आप करते रहना, ठीक है, डेली डेली आप कुछ पढ़ते रहना, मेरी वीडियोस देखते रहना, डेली डेली एक एक करके हो जाएगी थ्योरी। अब आपको करना है क्या है, आपको सबसे पहले चैप्टर टेन कवर करना है, ठीक है, वो मैंने बता दिया कैसे करना है। इसके बाद आपको ये डीबीएमएस वाला जो पोर्शन है ना, ये कवर करना है, ठीक है। ये चैप्टर इलेवन से पढ़ना शुरू करो और इसको कंप्लीट करो। जब ये कंप्लीट हो जाए आपका, ठीक है, जब ये कंप्लीट हो जाए तब तक आप उम्मीद करता हूं मैं कि इसके भी एक दो चैप्टर बचे होंगे, आप उसको भी कवर कर लोगे, ठीक है। और देखो इस टाइम पे यार आपको पेज से पढ़ना पड़ेगा, तेजी से पढ़ना पड़ेगा, बिकॉज यार मुझे नहीं पता कौन बच्चा कैसा है, बट हाँ ये चीज़ बता सकता हूँ मैं, अगर आप टाइम दोगे आपको चीज़ें समझ में आएंगी, थोड़ा टाइम लगेगा आपको, बट अगर आप पढ़ लोगे ना तो यार आपके नंबर जब अच्छे आएंगे ना तो बहुत ज़्यादा खुशी आपको होगी कि हाँ यार मैंने मेहनत करी और मेरे नंबर आए, ठीक है। अब हम बात करते हैं इन दस परसेंट बच्चों की, जिन जिन बच्चों का सिलेबस जो है दस परसेंट अभी किया हुआ है थोड़ा बहुत, या फिर वो स्टार्ट करना चाहते हैं। सबसे पहले उनको कवर करना होगा ये जो डीबीएमएस वाला पोर्शन, ये कवर कर लो, आसान भी आप कर भी लोगे, और यहाँ से अप्रॉक्सीमेट आपके चौबीस नंबर आप बना ले जाओगे अगर पूरा सही कर लिया तो। करने के बाद में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन इनके ज़रूर सॉल्व कर लेना। सबसे पहले इनको क्या करना है, डीबीएमएस को सॉल्व करना है प्रीवियस ईयर। सरल वाला क्वेश्चन मैं आपको करवा दूंगा, ये मैंने आपको बताया, बस आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, समझ में आ जाएगा, ठीक है। पाँच नंबर का थ्योरी मेरे वीडियो से पढ़ते रहना। तो उसके बाद आपको करना है चैप्टर टेन, ठीक है। अब इसके बाद आपको क्या करना है, आपको रिवीजन टूर वन और वन टू और थ्री नाइन, अगर आपको बहुत अच्छे नंबर स्कोर करने हैं तो आपको इतना काम करना ही पड़ेगा, ठीक है। इसको आप डिनाई नहीं कर सकते, आपको पढ़ना पड़ेगा तभी आपके नंबर आएंगे, ये बात को ध्यान से समझ लेना, ठीक है। बाकी चैप्टर वन टू मेरा कवर है इस चैनल पे ऑलरेडी, थ्री हम शुरू करने वाले हैं, ओके। और ऐसे ही मैं आपके सारे चैप्टर कवर कराऊंगा, आपको अच्छे से पढ़ा दूंगा। तो बस यही थी आज की ये वीडियो जिसमें मैंने आप सभी के लिए स्ट्रेटजी बताई है। आप किस कैटेगरी में लाइक करते हैं बताना ज़रूर, और साथ में अगर आपको नोट्स वगैरह चाहिए हो तो Telegram GROUP ज्वाइन कर लेना मेरा, जिससे आपको नोट्स मिल जाएंगे। और अपने दोस्तों तक इस वीडियो को शेयर कर देना और साथ में सब्सक्राइब भी कर लेना ताकि अगले आने वाले लेक्चर्स जो है सबसे पहले आपके पास पहुँचे और आप अच्छे नंबर स्कोर कर पाओ।